How to hide apps on iPhone. स्वागत है दोस्तों एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपने अपने आईफोन को iOS 18 में अपडेट कर लिया है तो आपको एक नया फीचर देखने को मिल रहा है इसमें कि आप अपने आईफोन के जो ऐप्स हैं इनको हाइड कर सकते हो। अब वो हाइड कैसे करोगे इसके लिए वीडियो के अंत तक देखना है, इसकी बिल्कुल भी नहीं करना। दोस्तों बताते हैं हाइड करना आपको कैसे करना है और साथ साथ हाइड करने के बाद उसको अनहाइड कैसे करना है, इस सब कुछ यहाँ पे इस वीडियो में डिटेल में देखने को मिलेगा। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले अपने डिवाइस को लेटेस्ट वर्जन पर अपडेट कर लेना है iOS 18 के। अपडेट करने के बाद यहाँ पे सब करना क्या है, जैसे कि कोई भी एक ऐप मैं दिखाता हूँ कि इसको हम यहाँ पे हाइड करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आई मूवी ये वाला ऐप है, इसको हमें हाइड करना है। हाइड करने के लिए इसी ऐप पे आपको लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है आपको रिक्वायर फेस आईडी। सिंपल आपको रिक्वायर फेस आईडी पे क्लिक करना है और यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, require face ID, hide and require face ID. आपको hide and require face ID वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको फेस आईडी डिटेक्ट करेगा। डिटेक्ट करने के बाद यहाँ पे हाइड ऐप का ऑप्शन आ जाएगा, आपको सिंपल इस पर हाइड कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपके होम स्क्रीन पे कहीं पे भी वो ऐप देखने को नहीं मिल रहा है। तो अब आपका वो ऐप कहाँ पे दिखेगा ये भी मैं आपको बताता हूँ कि सिंपल करना क्या है, ऐप में है तो इसको आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पे सबसे जैसे टॉप से नीचे की तरफ आएंगे आपको यहाँ पे एक हाइड हिडन का ऑप्शन आ जाएगा, हिडन एंड ऐप का। इस वाले ऑप्शन पे एक बार टैप करना है। यहाँ पे भी अपने फेस आईडी आपको डिटेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद देख सकते हो आपका ऐप यहाँ पे शो कर जाएगा। अब क्या करना है आपको इस ऐप को अनहाइड कैसे करना है, जैसे कि आप ये देख सकते हो आपके होम, होम स्क्रीन पे कहीं नहीं दिख रहा है। आप चाहते हो कि आप इस ऐप को अनहाइड करके फिर से हम होम स्क्रीन पे ला सकें, तो इसके लिए आपको फिर से वही प्रोसेस करना है। यहाँ पे जाना है हाइड हिडन एंड ऐप वाले ऑप्शन पे टैप करना है, फेस आईडी डिटेक्ट करना है। इतना डिटेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपका ऐप शो कर जाएगा। इस पर आपको फिर से लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आपका है डिलीट ऐप के बाद don't require face ID, don't require face ID वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे आपका फेस आईडी डिटेक्ट करेगा फिर से। उसके बाद आपका हिडन ऐप जो है वो अनहाइड हो जाएगा। अब अनहाइड होने के बाद दोस्तों करना क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हो आ, वो जो ऐप है आपके यहाँ से जो हिडन ऐप था वहाँ से हट गया है, लेकिन आपके होम स्क्रीन पे अभी भी नहीं आ रहा है। अब इसको होम स्क्रीन पे लाने के लिए सिंपल हम यहाँ पे उस ऐप को सर्च करेंगे। अब ऐप को सर्च करने के बाद यहाँ पे फिर से लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे ऊपर का सबसे पहला जो ऑप्शन है ऐड टू होम स्क्रीन का, इस पर सिंपल टैप कर देते हैं। टैप करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो आपका जो ऐप है ये आपके होम स्क्रीन पे आ गया है। अब इसको आप लॉन्ग प्रेस करके कहीं पे भी ले जा सकते हो, जैसे किसी भी जगह पे ले जाना चाहते हो, यहाँ पे रखना चाहते हो यहाँ पे रख सकते हो, या होम स्क्रीन पे कहीं पे भी रखना चाहते हो यहाँ पे रख के इस पर टैप करेंगे तो आपका ऐप यहाँ पे आपके मनपसंद जगह पे एडजस्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप किसी भी ऐप को हाइड करके उसको अनहाइड कर सकते हैं। ये फीचर नया स्पेशल फीचर आपको देखने को मिलेगा अगर आपने अपने डिवाइस को iOS 18 में अपडेट कर रखा है तो, तो ही आप इस फीचर को यहाँ पे यूज कर पाओगे। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद होगा। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।